हरिद्वार जिले की लोग सभा सीट होट सीट बनती जा रही है जिसमें कॉंग्रेस से पूर्फ सीएम हरीश रावत और उनके बेटे दावेदारी ठोकी है दूसरी और हरक सिंग रावत ने भी वहां से चुनाव लड़ना जाते हैं इसके साथ ही हीरा शिंग बिष्ट जो की पूर्फ कैबिनेट मंत्री हैं उन्होंने भी हरिद्वार से चुनाव लड़ने की इक्ष़ जाहिर की है इसके साथ ही उन्होंने मीडिया में अपना बयान भी जारी किया है ऐसे में पार्टी के सामने बड़ी ही असमंजस की स्थिती पैदा हुई है वही इस पर कॉंग्रेस प्रदेश प्रवक्ता शीश पाल बिष्ट का कहना है कि लोग सभाचुनाव में एक एक सीट पर दरजनों प्रत्याशी कॉंग्रेस पार्टी में दावेदारी कर रहे हैं इसमें कोई भी गुडबाजी जैसा सवाल नहीं है शीश पाल बिष्ट ने कहा कि जैसे ही केंद्री नेत्रित्व किसी एक प्रत्याशी पर सहमती बनाएगा सब नेता उसके लिए काम करेंगे देहरादुन से ब्यूरो चीफ अब नीश गुपता की रिपोर्ट सबके सब कॉंग्रीस की विचारधारा से बंदेवे नेता हैं और निश्चीप तोर पर ये विचारधारा के लड़ाई है और आज इस तरीके से लोकतांतर में हैं समिधान के अवेलना हो रही है तो ये लोकतंत्र को बचाने की लड़ाई है ये गरीब मजदूर किसान मातर सक्ती की लड़ाई है तो निश्चित तोर पर जो है ज्यादा परत्यासी होना इस बात का सुब संकित है कि आज भी अंधेरे में उजाले की करण आम आदमी को हो चाहे नेतरत्व को हो लोगों को हो वो कॉंग्रिस के रूप में दिखाए दे रही है